नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, उत्तर प्रदेश की नगीना लोकसभा सीट पर वोटिंग में अब 24 घंटों का वक्त भी नहीं बचा है। इस बीच नगीना लोकसभा सीट से आजाद समाज पार्टी के प्रत्याशी चंद्रशेखर आजाद ने चुनाव में गड़बड़ी की आशंका जताते हुए इलेक्शन कमीशन से शिकायत की है और भाजपा पर सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया है। पार्टी ने इस संबंध में चुनाव आयोग से शिकायत करते हुए कहा कि नगीना लोकसभा क्षेत्र में सत्ताधारी बीजेपी सत्ता का दुरुपयोग करते हुए ग्राम प्रधानों, बीडीसी सदस्यों, जिला पंचायत सदस्यों, आंगनबाड़ी, राशन डीलर और सरकारी कर्मचारियों को डरा धमकाकर भाजपा के पक्ष में वोटिंग करने का दबाव बनाया जा रहा है। वहीं आगे बढ़ते हुए आपको बता दें, लोकसभा चुनाव से पहले अमेठी में कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस के राज्य सह समन्वयक विकास अग्रहरी केंद्रीय मंत्री और अमेठी लोकसभा क्षेत्र से भाजपा उम्मीदवार स्मृति ईरानी की उपस्थिति में भाजपा में शामिल हो गए। बता दें, अभी हाल ही में कांग्रेस के प्रदेश महासचिव रहे राजेश्वर प्रताप सिंह उर्फ ननके सिंह ने भी कांग्रेस छोड़कर स्मृति ईरानी के सामने भाजपा में शामिल हुए थे। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, कानपुर के पनकी के कछुआ तालाब के पास कटरा मोहल्ले में एक महिला की हत्या का मामला सामने आया है। महिला की हत्या का आरोप उसके पति पर ही लगाया गया है। बता दें, कत्ल के बाद आरोपी पति अपने गांव गया था। उसने मकान मालिक को पत्नी की हत्या की जानकारी दी। दोनों ने दो महीने पहले ही प्रेम विवाह किया था। महिला तलाकशुदा थी। आशंका है कि नशेबाजी और चरित्र पर उंगली उठाने के विरोध में हत्या की गई है। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जांच शुरू कर दी। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, बनारस, मिर्जापुर और आजमगढ़ मंडल के नौ जिलों की जेल में क्षमता से ज्यादा बंदी हैं। बैरक में पांच हजार उनतालीस बंदी रखे जा सकते हैं, मगर आठ हजार चार सौ उनसठ रह रहे हैं। वाराणसी की जेल में सबसे ज्यादा बंदी हैं। यहाँ नौ सौ इकहत्तर की जगह दो हजार एक सौ पचास बंदी रखे गए हैं। चंदौली के बंदी भी वाराणसी जिला कारागार में रखे गए हैं। बंदियों को मौसमी बीमारियों के दौर भी परेशानी हो रही है। बंदी एक दूसरे से संक्रमित हो जाते हैं। जेल अस्पताल में बेड कम होते हैं। इसके चलते बंदियों को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जेल प्रशासन के मुताबिक बंदियों की ज्यादा संख्या से व्यवस्था बिगड़ती है। सुबह शाम ज्यादा दिक्कत आती है। बाथरूम और टॉयलेट जाने के लिए बंदियों की लंबी कतार लगती है। गर्मी में समस्या और बढ़ जाती है। तबीयत खराब होने पर जेल अस्पताल में ढंग का इलाज तक नहीं मिल पाता। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, उत्तर प्रदेश पुलिस के सिपाही को मुख्तार अंसारी का स्टेटस लगाने के आरोप में सस्पेंड कर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक बख्शी का तालाब थाने में तैनात सिपाही फैयाज खान को लाइन हाजिर के बाद अब सस्पेंड कर दिया गया है। लखनऊ पुलिस ने चुनाव आयोग से सिपाही फैयाज खान को सस्पेंड करने की अनुमति मांगी थी। अनुमति मिलने के बाद कांस्टेबल फैयाज खान सस्पेंड किया गया था। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।